हेलो सुरेंट्स वेलकम तो आवर यूट्यूब चैनल इस वीडियों हम लग डिस्कॉस करेंगे डिल्ली क्विज्स पॉदी डेट ऑफ सेवन्थ और फेबुरिरी 2020 हम चलते हैं अपने फर्स कोशन पर इसको डिस्कॉस करते हैं प्रोड़ और श्रीराम जनम भूमी तीट शर्च रौज श्री राम जनम्भूमी तीट शेत्रा सेट्राइब अंसर है यह ट्रस्ट में इसमें 15 मेंबर्स होंगे यह राम मंदर की पुरी construction को देखेंगे कि जब उसकी construction शुरू होगी क्या-क्या उसमें various factors होंगी वो building कैसे देखेगी इन सब चीजों को यह जो ट्रस्ट होगा यह ट्रस्ट अपने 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 अंडर अपनी गाइल्डेंट के अंदर यह सारा ट्रस्ट इस काम को देखेगा next question second question which is the first Indian state to declare novel coronavirus as state disaster in February 2020 आपको बताना है इंडिया की वो पहली state कौन सी है जिसने novel coronavirus को एक ऐसा वायरस जिसने पूरी दुनिया की countries में बहुत इस टाइम पे एक प्रॉब्लम बना कर रखिए इस्पेशली चाइना में तो इंडिया की वो कौन सी पहली state है जिसने novel coronavirus को एक state disaster declare कर दिया February month 2020 में तो अगर आपको पता है इंडिया में अब तक जो भी confirmed cases थे coronavirus के वो सारे एक ही state से थे और वो ही इसका question का सही आंसर उसका अंसर है optionality केरला तो केरला ने declare किया करोना वायरस को एक state disaster third question which country has inked a MOU with India in the field of research and higher education आपको बताना है recently इंडिया के साथ किस country ने MOU memorandum of understanding sign किया है जो की research और higher education की field में क्या इसका सही आंसर है United States of America Bangladesh Norway आप नेपाल तो इसका सही आंसर optional C Norway के साथ इंडिया ने sign किया sign किया एक pact जो की research और higher education से related है अगली चीज़ फूर्थ question which country recently introduced sustainable development tax for regional tourism आपको बताना है कि वो कौनसी country है जेनले रिसेटली एक special तरह का tax लग भी है जिसकी वैसे इंडियन को काफी problem होगे उस country को visit करने के लिए क्योंकि अब तक इंडियन उस country में free travel कर सकते थे पर अब जो भी इंडियन टूरिस उस country में जाएगा उनको वहां से टूरिस बुटान विजिट करेंगे तो उनको 1200 रुपे रोज का tax देना पड़ेगा अगला question फिफ्थ question question अल्बिन कुर्टी ने replace किया है रामुष हर दिन आज को और और पॉइंट हो गया इस prime minister of which country आपको बताने कि इस country के नए प्राइमन कुर्टी आपने पिच्चर देख सकते हैं क्या इसका सी आंसर है मालडोवा प्रोशिया कसोव यां मौंट्रियागर तो इसका सी आंसर हो जाए और सी कसोव तो कसोव एक बहुत ही छोटी सी उनके नए प्राइमनिस का नाम है अलबिन कुर्टी सिक्स कुर्शन अकॉर्डिंट यूनियन बजट ट्विंटी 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 वन तो जो रिसेंटली यूनियन बजट रिलीज हुए उसके हिसाब साब को बताना है गवर्मेंट आफ इंडिया का डिस इन्वेस् करोड तो इसका सेंसर हो जोग ऑप्शन नमबर बी 1.2 लाक करोड रुपीस का यहां पर टार्गेट रखा गया है डिस इंवेस्मेंट का इन फाइनचल ये ट्वेंटी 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 वन अगला कोशन सेवन्थ कोशन हूँ वाज इंवाइट इंडिय आंपकोगे कि इनटी ट्रियों अलंपिक इंजटी ट्राइशन ने किस प्रसणालिटी को इन्टी करेंगे और शॉर गांगली वासल में इन्वाइट किया है एक गुट्विल इंडिया मंदए के लिए थीं इंडिया डिया टीट्रीग करेंगे टोक्यो अलम्पिक्स में यहाँ देट भी देख सकते हैं जुलाइट 24 से अगस्ट 9 तक चलेगा टोक्यो अलम्पिक्स तो हमने फर्स सेवन कोशन डिसकर्स कर लिए अब हम डिसकर्स करेंगे एट से टेंथ जो की स्टाटिक अबर एट बजरंग पूनिया इस रिलेटेट विट स्पोर्ट आपको बताना बजरंग पूनिया अब उनके पिच्छे भी देख सकते हैं किस स्पोर्ट से लेटेड हैं क्या वह खेलते उप्षिन ने इस रहे एक फ्रीश्टाइल रेस्लर है नेक्स्स कोशिन नाइंथ वेर इस सदार वल्ला भाई पाटेल इंटरनाशन अर्पोड लोकेटिए अपको बताना सदार बाटेल इंटरनाशन अर्पोड इंडिया में आपको कहां मिलेगा क्या उनाचल परदेश आपको बताना तावर औफ पीसा आपको दिनिया किस कंट्रिम मिलेगा क्या यह इंडोनेसी में चुछ यह पीड़ीयो में और सब्सक्राइब भी को देखने यह लिए यह अपके लिए काफ़ इन फाम पिडिटिर सेरा अपर न के दो रहें पोर्टर न ओब च्क लिए video and have a successful day